जुआ है लो दोस्तों मैं हो आपका बिजनेश दोस्त आशीश और आप सभी का बहुत बहुत च्वावत करता हूँ आज के सुल्यों में आज हम आपको सरल और आसान भाशा में मैंगो एक्सपोर्ट की बिजनेस के बारे में आपको जान गरे जिने वाले हैं कि लिए आप हमा हैं हमारे देश के मश्वूर आम एक्सपोर्टर मिस्तर अभीजी बसाले सर जो जिनको 15 साल का इस फिल्ड का किया और आप आल दी वे आमरे पास आये हैं अज की तारीक में हम कही सारे फ्रेश फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स एंड अधर आईटम्स आज एक्सपोर्ट कर रहे हैं जिसमें ग्रेप्स अंगूर है अनार है पॉमिकलनेट्स लोग संत्रा किमू और किश्मिश जो रेज केश्मिया और आपको हरल आ सकती है और अब मेरा खुद का एक्सपीरियन्स है वह मैं आपको एक्सपीरियन्स शेर करूंगा तुर्स तर बोस्तव कुन से हम हमारे देश से एक्सपोर्टेड वाराइटी से हैं एसा है कि हमारे देश में कुल मिला के कुछ उब तीसरा बदामी या बेंगनपली जिसको गोलते हैं साउथ इंडिया का है वो लार्जली एक्सपोर्टेड वाराइटी है और नौर्थ इंडिया में जिसको यूपी बेल्ट में लंगरा चोसा दशेरी फजली यह वराइटी बे अच्छे खासे पहमारे पर एक्सपोर्ट हो रही है इस में सबसे पहला जो लाइसंस है आपको कोई भी चीज एक्सपोर्ट करने के लिए एक DGFT डारेक्टर चंडरल ओफ फॉरेंड ट्रेड यह अथरीटी है इस authority से आपको import-export code IEC यह मिल जाती है तो यह मिलने के लिए आपको basic prerequisites क्या है आपके पास एक shop act होना जरूरी है एक bank account होना जरूरी है आज की तारीक में आपको GST certificate उसके basis पर आपको import-export code मिल जाता है agriculture export करने के लिए आपके पास एक NPPO मतलब National Plant Protection Organization इनका एक registration होना जरूरी होता है क्योंकि इनसे आपको एक phytosanitary certificate के लिए जैसे बंदा कोई भी आप अपने देश से किसी और देश में जा रहा है तो उसके पास क्या-क्या होना जरूरी एक तो आपके पास पास पासपोर्ट होना जरूरी है तुसरा आपके पास वीजा होना जरूरी है तो पासपोर्ट हो गया आपका import export code और वीजा वह होता है जो phytosanitary side effect फिर तीसरा आता है अपने एक trade promotion authority है जिसका नाम है अपेडा जो agriculture trade का promotion करती है तो यह तीन मेरे आज कल यह process बिल्कुल online हो गई है जिसके agents भी होते है बट मेरे खायल से आज online होने के बाद में उतना कुछ जरूर रहा नहीं है कि आप कोई agent के थू जाए और सर लगबग कितना लगबग आपेडा का आपका 5000 रूपीज का लाइसन्स मिलता आपको पांच साल का NPPO का भी 5000 और इसका भी मेरे खाल से 5000 ही होगा लगबग 15-20 रूपए इसका ऑफिशल खर्चा है और अगर आप agent लगाए तो उसमें और पांच 10-15 रूपए खर्चा जोड़ना बढ़ेगा जैसे कोई export करना चाहता है तो सर शुरू में ग्रहक दिखने के लिए आम का या फिर किसी भी फल का सर क्या तरीका है ग्रहक कैसे डून सकते है क्या किसी देश में जाके डूनना पड़ता है यहां से हम ग्रहक डून सकते हैं ऐसा होता है कि जैसा मैंने आपको कहा था कि अपनी जो ट्रेड प्रोमोशन और यह खुद अपने आप में मतलब ट्रेड प्रोमोशन के लिए काफी help करते हैं तो आपको इनके संपर्क में रह करती है और अपना एक पैवेलेंद रहता है गवर्मेंट अफ इंडिया का अपड़ा के तहट उसके अंडर आप अपना बूत ले सकते हैं इसमें क्या होता है कि दुनिया बर से काफी सीरियस बायर साते हैं फिर वह सीरियस बायर के साथ में आप डिरेक्ली इंटरैट कर सकत आपको सीधा बायर वहाँ पर मिलेगा देखने को रूबरू उनको आप अपना प्राइसिंग बताए आप मार्केट में थोड़ा सा उनका चेक करें और अगर मतलब सब कुछ ठीक है तो आप बिलकुल आगे बढ़ सकते हैं जो मुझे लगता है मतलब जो मुझे सोचा रहा ओनलाइन में जो आज की तारिक में इंडिया मार्ट वगर आपके काफी B2B ट्रेड कंपनीज है वेबसाइट्स है तो उनसे भी आप कर सकते भी यह एक तरीका हो सकता है पर इसमें एक रिस्क हो जाता है कि सामने वाले कंपनी का जो क्रेंशल है वो आपको मतलब जब तक आ नहीं है और इस बिजनेस में ऐसा है कि इस अ क्रेडिट और बिजनेस और आपको पता चला कि यह तो डिफॉल्टर है तो अब ऐसे वक्त पर आप क्या करोगे आपने तो ऑनलाइन देख लिया उसने आपका मतलब सारे आपके टर्म्स वगरा फिक्स हो गए फिर आप प्रॉ उस और यूरोप में आ और जाता है तो सरवी चाहतर आप ओल्मप ऑलाइटने यह ज़िए है sneaky आपने लं Anyways और यह सोता है एक फ्लाइट में आपको कंटेनर होता है मतलब यह एर लुयन कंटेनर होता हैcomm JJ至लन समालेस्ट नहीं ही शोगां का वक्राइल क्ते यह पांप किलो तो आपको 1200 kg आप लोएस्ट क्वांटिटी आप शिप कर सकते हो और फिर उसमें एक एरलाइन पैलेट आता है एरलाइन पैलेट जो होता है वह तीन टन का होता है तो तीन टन तक आप भैज सकते हो एक यूनिट में मैक्सिमम फिर आपको इसी के मल्टिपल में मतलब दो पैले जाती है तो वह लूस कारगो भी लेते हैं मतलब बिना कंटेनर के आप लूस भी माल दे सकते हो तो ऐसे जो एरलाइन होते है वह आपको 250 kg प्लस ऐसा भी रेट दे देते तो आप 500 kg भी बेज सकते हो यूजवली क्या होता है कि वह रेट जो होते हो थोड़े एक्सपेंसिव कर सकते हैं जिसमें आप ट्रायल कर सकते हो सामने वाले को foreign को भी आंधा जाता है कि आपका क्वारिटि कौर्टि कि ऑस तरी के आपका毋 आने वाला है हो मतलब कोई भी उसमें कीडा ना हो क्योंकि जो हमारी नैशनल प्लांट प्रोटेक्शन आथारिटी है वह हमें यह सर्टिफाइब करके दे रही है कि अवर प्रोडुक्ट और और प्रोडूस इस फ्री फ्रॉम पेस्ट कोई भी कीडा कोई जीव जन्तु इसके अंदर कुछ नहीं है तो यह सबसे फर्स्ट मेंडिटरी फिर दूसरी चीज आती है कि उसका लब कमर्शल एपिर जो है उसके उपर सकार्स ना हो कोई दाग ना हो साइज में भी वह अच्छा हो फिर आप जो एक बॉक्स में जो मैंगो भर रहे हो उसको सजा रहे हो उसको वह आइ प्रेस्ट फ्री करने के लिए कुछ लाइटरी जो आपका कोई बी प्रोड्यूस है उस प्रोडूस का एक सैंपल आप ले सकते हो उस फर्म से फिर वह फुट उस लाब में लेके जाओ प्रो लेग पका पल्प एक्स्राइट करके उसमें से केमिकल रेसिड्यूस आपको बत और अमेरिकन स्टैंडर्ड और जैपनिस स्टैंडर्ड जिस कंट्री को भेज रहे वह भी आपको सर्टिफिकेट ले देंगे तो तो वह आपके लिए इसील हो जाता है कि आपको स्टै कि ऐसे अब करना है तो जो क्यों पाता है तो क्या बश्किवर की हुई में उसके पास अगर शेड्वल है तो यूज्यू जोली आप अगर वह को एंडिशेड either अगे तो इसने कौने इसी डेट को यह स्प्रे किया हुआ है और अगर आपको उस केमिकल का इंफर्मेशन है अगर आप उस लेबल क्लेम देखोगे 45 डेज 15 डेज 30 डेज तो अकॉर्डिंगली आप चेक कर सकते हो लेकिन फिर भी हो सकता है कि वह गलत इंफर्मेशन देते होंगे हो सकता है उनका र प्रॉट में से अलग-अलग लोकेशन पे बारा फ्रूट लेकर उसको लैप टेस्ट करवा है अगर वो फ्री आता है मतलब पेस्ट फ्री आता है तो फिर देरे आप उसका अंदजा लगा सकते कि यह बंदा सही है यह बंदा गलत क्योंकि अगर आगे जाके फिर आगर आप आपका shipment वहाँ जाके reject होता है तो नुकसान आपका काफी भारी बर कम हो सकता है इसी के लिए मैं आपको वह पहले suggest कर रहा था कि आप पहले first step यह है कि आप exporter को supply करें ताकि आपको यह सारे norms पता चल जाएंगे यह सब आप देखोगे कि यह लगता है यह नहीं लगता है त किस तरह से लगता है तो ऐसा होता है कि हमारे जो representatives है यह supervisors कहते है यह supervisors जो है वह farmers के साथ में regularly interact करते रहते कि किस तरीके कि आप chemical spray करो जिससे कि आपका प्रोडक्ट जो है वो पेस्ट फ्री हो तो वो उनका closely उनके साथ में monitoring चलता है फिर क्या होता है कि farmer जो है वो हर्वेस्टिंग करके खुद हमारे पैक हाउस पे माल डिलिवर करता है फिर उसमें हम उसको segregate करते है एक local grade निकलते है एक export grade निकलता है तो export grade का उसको norm पहले से पता होता है कि export grade क्या है मतलब उसके उपर size है उसको sunburn का mark नहीं होना चाहिए पेस्ट फ्री होना चाहिए और physical appearance भी अच्छा होना चाहिए और इस तरीके में जो इस norms में जो बैठता है वो मैंगो export quality में आ जाता है जो इस norms में नहीं बैठता है और mature भी होना चाहिए फ्रो जो rejection mango है वो हम local market में sell करेंगे उसका जो local rate जो निकलेगा वो local rate किसान को देते है जो export quality है उसका rate जो है predetermined है वो हम farmer को पहले से बता के रखते कि export quality का rate जो है यह रहेगा फिर उसके आगे country specific उसकी requirement जैसी होगी तो हम उस ही साब से उसको treatment करेंगे जैसे यूरोप के लिए hot water treatment जरूरी है जो अगर Middle East के लिए कोई export कर रहे है तो उनको फिर pre cooling करके सिधा container stuff करना है अगर USA के लिए कर रहे है तो उसको irradiation करना पड़ता है तो वो सारी treatments करके उस तरीके packaging करके फिर हम उसको एक pest free vehicle में जो referred containers होते हैं उसमें हम लोड करके फिर वो उसको airport तक लेके जाते हैं और फिर वहां से वो एक्सपोर्ट के container में लोड होके फ्लाइट में चड़के वो जाए ज्यादा तर अभी आम के export में जैसे आपने कहा कि बाए एर जाता है पेमेंट जो होता है यह कुन से कुन से मोड जातर चलते हैं यह तो बैंक में टीटी से ही mostly काम होता है मतलब य इसमें यह तो मतलब दो ही टम्स चलती है कि यह तो एडवांस पैमेंट यह तो पार्शल एडवांस पार्शल अगेंस डिलिवरी इस तरीके से अपने काम चलते हैं इसमें सर एडवांस अभी देंसे कोई नया शुरू करता है तो उस एडवांस मिल सकता है यह तो बहुत ही advance वो डिमांड कर सकता है जो already established player है और कोई नया importer उससे माल खरीदना चाहता है तो वो advance डिमांड कर सकता है और अगर जैसे मान के चलो advance नहीं मिलता है तो सबसे दूसरा अच्छा तरीका कौन सा है सबसे बेस्ट तरीका एक और चीज होता है जिसको कहते है ECGC Export Credit Guarantee Corporation इसको आप approach कर सकते हो यह government of India undertaking है इसमें आपको credit insurance मिलता है for example आप UK में export कर रहे हो और वो credit मांग रहे है तो आप ECGC के पास जा सकते हो उनकी वो credentials चेक करेंगे और अगर वो company सही है तो यह आपको credit insurance देंगे से अगर 10,000 pound का shipment करें मतलब 10,000,000 रुपे का shipment है तो उसमें से 90% amount आपका secured होगा ECGC के पास मतलब अगर वो सामने वाला payment नहीं देता है तो ECGC आपको up to 90% माने 9,000,000 रुपे तक आपको वो payment करेंगे इसमें सार हैसा नहीं कर सकते कि जैसे मान के चलो credit नहीं मिल रहा है पर जैसे हमने माल भेज दिया जो importer उसने माल देख लिया माल चेक कर लो अभी आप मेरे को मेरा पूरा payment दे दो या तो फिर आप दूसरा काम कर सकते हो कि आप उस destination country में अपनी एक company खोले ठीक है और अपना एक warehouse rent पर ले ले फिर आप क्या कर सकते हो कि उस country में जब आपका माल जाएगा एक वहाँ पर बंदा होगा तो वो आपका clearance करेगा देन यूर company becomes owner of that shipment और फिर आप सामने वाले को बोले कि माल देख ले और payment कर ले लेकिन फिर ये थोड़ा सा काफी expensive affair है कि आप foreign country में जाके उदर अपना एक office खोल रहे तो you are becoming multinational तो आपको उसमें भी tax implication उस country के norms ये सारी चीज़े आपको उसमें करने पड़ेगी तो अगर advance नहीं मिल रहा है तो आप जाके ECGC करो ECGC से भी आपका मतलब satisfaction नहीं हो रहा है तो आप खुछ जाके देखो customer का credentials check करो कोई नया शुरूवत ही करना चाहता है ये business तो सरक कम से कम कितना पैसा होना चाहिए कम से को अब ये तो बहुत relative होता है कि उसको business कितना करना है उसके उपर वो depend करेगा कि कितना पैसा होना जरूरी है वैसा तो आपको एक करोड रूपय भी बहुत कम है और पाच लाक रूपय भी बहुत जादा है पर आप ये देखिए कि अगर एक shipment आप भेज रहे हो तो एक container भी भेज रहे हो तो एक container का price हो सकता है say for example जो airline container है उसका प्राइस आपका हो सकता है छे से साथ लाक रूपय उससे आप शुरू कर सकते छे साथ लाक रूपय आप फंड आप लेकर करके एक shipment कर सकते अगर वह successful रहा तो दूसरा करो तीसरा करो accordingly आप उसको आगे ले जा सकते तो छे साथ लाक में एक container मतलब 1200 किलो का जो एक shipment हो सकता ह सर इसमें किसान को जो पैसा देना पड़ता है यह किलो के उपर से ही आम पर्चिस करना पड़ता है जी बिल्कुल तो अपना यह जो सब चलता ही है सब किलो के उपर ही चलता है जी बिल्कुल सर मैंने देखा था यह आम जो होते हैं जैसे आलफान्सो का मैंने देखा था यह आम जो है उसके डंडी के साथ यह तोड़ते हैं तो ऐसा क्यों करते हैं क्योंकि हर मैंगो के अंदर एक लाटेक्स होता है जो जिसको दूद कहेंगे यह सैप कहते तो दैट इस प्रोटेक्टिंग नॉच ऑफ दे मैंगो और जो भी एंजाइम्स है बाहर से उसको शुगर में कनवर्ट करने का भी काम करता है जो मैंगो पकेगा तो उसकी वज़ा से पकता है तो वह दंडी के बिल्कुल उपरी इससे में होता है अगर उसको काट देंगे तो वह स्पिल आउट हो जाएगा आपने वह देखा होगा कच्छे आम को अगर एकदम नजदीक से आप आता है तो वह एक तो इसका केमिकल तो वह अपना निशान छोड़ेगा जब वह पकेगा आम की सेफटी के लिए और वह बहुत होना बहुत लेकिन छोटा रहे ज्यादा बढ़ा ना रहे हमारे देश का जो आम है कुन से कुन से देश में यह एक्सपोर्ट हो सकता है य उनकी टेस्ट बड्स को ज्यादा प्रभावित करता है या वह ज्यादा खाना पसंद करेंगे इंडियन सबकॉंटिनेंटल कंट्रीज क्या है तो इंडिया है इंडिया नेपाल बंगलादेश पाकिस्तान श्री-लंका और मिडलिस्टन कंट्रीज जो है जो इसलामिक जो डिमांड है वह उन्हीं लोगों की है जो यहां के सब कॉंटिनेंटल लोग वहां जाके बैठे क्योंकि वहां के जो नेटिव यूरोपियंस एया नेटिव अमेरिकंस है उनकी टेस्ट जो है वह थोड़ी सी हटके है तो वह उतना ज्यादा स्वीट आम खाना पसंद नह उसके साथ ही साथ फिर जर्मनी है, फ्रांस है, स्विजर्लेंड है, नेधरलेंड है। सर एक चोटा सा सवल, जैसे अगर कोई एक्सपर्ट करना चाहता है, तो कितना इंग्लिश उसको आना जरूरी है। मैं कहुंगा कि इंग्लिश क साथ कीमी कर लाएंग्व बिजनेस में आज आज की तारीक में बहुत ही जरूरी है। जो आपका पूरा बैंकिंग होता है, जो आपका मेलका अर्ट होता है… जैसे आपनर बंगलादेश उसमें आप नहीं होता है। यूजवली मिडलिस्ट में काफी सारे इंडियन्स या एशियन लोग, इंडिया, पाकिस्तान, बांगलादेश के लोग ही ज्यादा दर ट्रेड कर रहे हैं तो आप उनके साथ में आप हिंदी में बात करके कर सकते हैं अगर कोई यूरोप में या फिर यूएस में आम एक्सपर्ट करता है तो लगबक सर कितना परसेंट प्रॉफिट मिलता है मैं अपना एक्सपरियंस बताऊंगा, कि हम कोशिश करते हैं कि कुछ दस परसेंट तक प्रॉफिट हम रखे उसमें जब भी हम अपना कॉस्टिंग करते हैं इसमें क्या होता है कि जब हम कोशिश करते हैं दस परसेंट प्रॉफिट रखे तो उसमें कोई एक ऐसे इंसिडेंटल एक्सपेंसेस सीजन के एंड में हमें समझ में आते हैं कि जो हमने कंसिडर नहीं किये तो वह लगबग 2% या 2.5% 3% तक वह एक्सपेंडिचर हमें पता चलते हैं कि एक्सपेंसे जादा हुए लगता है ट्रांस्पोर्टेशन में हमने कुछ थोड़ा कम गिन लिया फिर ऐसा बन में आप जब काम कर रहे हैं तो उसमें पिल्फिरेज आते हैं हो सकता है कि आप जब 1000 बॉक्स भेज रहे हो सामने वाली पार्टी तो कुछ बॉक्स उसको डैमेज कंडिशन में मिले हो सकता है 5 बॉक्स डैमेज हो गए या 2-3 बॉक्स सेंपलिंग में निकल लिए 4-5 ब अरशन आता है end of the year मतलब लगबक साथ लट रुपे का कंसेनमेंट होता है तो लगबक 30 35,000 रुपे उसमें मिलते हैं अगर कोशिश करेंगे तो शायद हमें कुछ नहीं मिलेगा आपके पास यह certificate अपने लाना है यह इस एक इस अपने लाना है यह जो है मैं आपको दिखाना चाहूंगा यह हमारा ब्रैंड है जो हमारा मैंगो गा ब्रैंड है जो हमने युनाइट सेट्स ओफ अमेरिका में रजिस्टर करके रखा हुआ है, वियर प्राउड से क्या हमारा ब्रैंड जो है अमेरिका में रेजिस्टर है तो यह अपने आप में बहुत-बड़ी उडलव दिये है यह मैं आपको स्पेशली तोटन में बताना चाहूंगा कि अमेरिका के एक्स प्रसेटेंट जो पूर्वराश्रिपती थे छी जॉर्ज बुश जिनोंने इंडियन मैंगोज को 2007 में पहला एक्सेस दिया था अमेरिका में तो उनको हमने एज ग्रैटिटूट 2008 में कुछ मैंगो यह उन्होंने हमें लेटर दिया है लेटर अप्रिशेशन जिसमें उन्होंने काफी साहा है और मैंगोज को यह हमारे लिए किसी बड़े सर्टिफिकेट से नीचे नहीं है यह बहुत बड़ी अच्छी मेंट है विलकुर और जो हमारे मैं कहूंगा कि इंस्पिरेशन सोर्स है जो पूरे महराष्ट के या पूरे हिंदुस्तान के इंस्पिरेशन सोर्स है वो श्री चत्रपदी शिवाजी महराज है जिनका हम मतलब जिनकी तरफ देखके हमें उर्जा मिलती है अंधर्सपूर्ती मिलती तो यह सारी जो चीजे हैं यह हमने इनके साथ में लगा के सब्सक्राइब किजिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए बिजनेस आइडिया के सब तब तक के लिए गुद्बबाए दोस्तों एंड टेक्ट करें